गुद्मॉर्णिंग एवर्वन आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट 61 सब्जेक्ट साइन्स क्लास 9 हमारी डे 27 नवंबर के लिए तो चलिए शिरू करते हैं पिछली वर्कशीट में हमने पढ़ा थॉम्सं के बारे में थॉम्सं की मॉडल के बारे में रदरफोड के पढ़ेंगी बोहर मॉडल ऑफ अटम स्रॉक्चिर ऑफ अटम हम पढ़ रहे थे स्रॉक्चिर ऑफ अटम सभी ने अलग अलग स्ट्रॉक्चिर दिया एक्जैंपल्स दिये उनको समझाने की कोशिश की ड्रोबैक्स भी आए तो उसके बाद उन दोनों के बाद क्या आया बो उसके अनुसार तो ऐसा होता कि जो एनर्जी है एलेक्ट्रोन की वो खतम होके बीच में वो नुकलिस को ही नश्ट कर देगी है ना तो how the stable existence of an atom is possible and explained लेकिन फिर भी हमें तो यह पता है कि atom तो stable होता है तभी तो सारी चीज़ी exist कर रही है तो इस चीज़ को कैसे explain क्या है दे कि जो revolution है electron का जो electron चारो तरफ घूम रहे है circular orbit में वो stable नहीं होने चाहिए ठीक है so in order to overcome the objections इस objection को वो करने के लिए accurate दिखाने के लिए उसको प्रूफ करने के लिए जो रदर फोर्ड मोडल अन आटम है उसकी against कुछ अब्जेक्शन रखे गए नील बोहर की द्वारा जो ए ठीक है जो बोहर का अटम था तो बोहर मोडल अन आटम में क्या था देखो नील बोहर जिनका जन्म हुआ 1885 में और उनकी प्रत्यूई 1962 में इन्होंने अपने मोडल अन आटम को सामने रखा 1922 में जिसके दो main features थे जो दो main features थे वो क्या थे पहला inside atom the electrons revolve around the nucleus की atom के अंदर ज only in certain special orbits कुछ special orbits में यह नहीं कि वो किदर भी घूम रहे हैं कुछ special orbits होते हैं उनी में वो घूमते हैं जिसको discrete orbits बोलते हैं या फिर shells बोलते हैं as they have different energy levels क्योंकि हर orbit का अपना-पना अलग energy level होता है जैसे यह क्या होगा आपका nucleus ठीक है इसके चारों तरफ यह है हमारा पहला shell इसकी energy क्या होगी और जो यह वाला energy इसकी energy इन दोनों की energy में अंतर होता है सार सबकी जो orbit की energy है सब में क्या होता है difference होता है तो इन orbits में जो electron है वो घूमता रहता है and electron does not radiate energy अब यह फंडा था कि energy खतम होते को थे तो electrons ऐसे घूमते रहेंगे तो उनकी energy जब खतम होगी त वो तो nucleus कोई खतम कर देंगे है तो इस चीज को उसने कैसे explain किया कि जो electron है वो ready energy radiate नहीं करता during their revolution in this discrete orbits energy shells around nucleus and electron की कोई energy नहीं लगती जब वो जो orbits से उन पर घूमता है ठीक है उसकी energy कब लगती है it can only jump from one orbit to another by losing or gaining only a fixed amount of energy जब वो orbit देता जैसे इसको एक orbit से दूसरे orbit में वो jump करता है तो वो gain करता है ठीक है या फिर gain करता है फिर loss करता है कुछ amount of energy जो fix होती है हर एक orbit के लिए ठीक है एक amount fix होता है कि यहां से इस orbit से जाने के लिए इस orbit में इतनी energy चाहिए ठीक है वो fix होता है तो he named these orbits shells उसने इन orbits का नाम दिया energy levels उनको बोला गया KLMN आगे भी है ओ पी क्यों भी कर सकते हैं KLMN ठीक है यह orbits को उसने नाम दिया जो K है वो है पहला orbit L दूसरा orbit M तीसरा orbit और N चोथा orbit इसी तरीके से आगे सी तो जो outermost orbit है एक atom का वो होता है उसका valence orbit मालीजे जैसे आपके किसी का है 11 is sodium का atomic number तो 281 बनता है ठीक है तो इसमें 3 shells बनेगे KLM त तो जो outermost सबसे बहरी orbit होता है किसी भी atom का वो क्या होता है उसका valence orbit होता है and electrons present in it जिसतने present उसके अंदर होते हैं electron जैसे मैंने अभी बताया 281 तो यहां पर 1 electron present outermost shell में तो यह क्या है valence electron है ठीक है अब देखो जो maximum number of electrons which can revolve in energy shells कितने electron से एक energy shell में घूम सकते हैं आपको जैसे और थी were-trons के परिखा ओन जाने होते हैं इसके और च्वह चोटी-छोटी circles आपको दिखा रहे हैं यह देखो चोटी-छोटी है यह ब्ला 10 shown में maximum कितने electrons गूम सकते हैं कि अधिया ओर फिक्स होता है and given by the formula और फिक्स होता है वो एक formula से निकाल सकते हैं कि पहले orbit में कितने आ सकते हैं दूसरी orbit में कितने electrons गूम सकते हैं तो उसके लिए formula 2 n square n क्या है आपका orbit पहले orbit में अगर आपको check करना है तो n की वैल्य का square क्या हो गया 2 बंजा 2 ही होता है यह देखो तो k shell में 2 electrons आ सकते हैं इसी तरीके से l shell में count करेंगे 2 n square है l shell दूसरा है तो n की जिके 2 रखेंगे ऊपर square है तो 2 multiply 2 का square क्या होता है 4 ठीक है तो यह हो गया 8 तो जो आपका L shell है, उसमें maximum 8 हो सकते हैं इसी तरीके से M में निकालेंगे 18 हो सकते हैं, जादे तरे electrons ठीक है, the maximum number of electron that can be accommodated in outermost orbit is 8 जो outermost सबसे बहारी वाला जो electro, वो होता है आपका orbit होता है, उसमें maximum 8 ही आ सकते हैं आपके electrons, ये octate rule जिसको हम बोलते हैं, ठीक है octate rule क्या है, कि जो electron है, जो outermost shell में आ सकते हैं, outermost orbit में आ सकते हैं, वो सिर्फ 80 ही हो सकते हैं, ठीक है, ये 18-32 ये नहीं होंगे सबसे बहार वाले में 80 ही होंगे ये octate rule होता है, ठीक है अब देखो, उसके बाद है neutron, हमने बताई थे, atom के, कौन से कौन से electron, proton, neutron तो neutron भी क्या है, एक subatomic particle है, जिसको neutron बोलते है neutron किसने discover किया था? Jay Chadwick ने, ये आपको ध्यान रखना है और फटा-फट से मुझे comments में बताऊगे कि कि किसने जो electron है और जो proton है, discover किये थे at least उसके half comments मेरे पास आने चाहिए, कि पता लगेगा कि कितने बच्चे पढ़ते हैं, या सिर्फ answers को copy करते हैं, ठीक है? तो देखो, जो neutron है, वो discover किया, कौन से scientist ने? Jay Chadwick ने, कब 1932 में जो neutron है, उसको कोई charge नहीं होता है, जैसे electron है, वो proton के mass जितना ही होता है, same as mass of proton, mass तो इसका proton जितना ही होता है, लेकिन charge नहीं होता है, इस पर proton की तरह है, neutron को हम दिखाते हैं, N से, electron को दिखाते हैं, E से, proton को दिखाते है, P से और neutron को हम दिखाएंगे, N से, ठीक है? अब neutron होता का है? तो बहर के according, he said that neutron are present in nucleus, वो और के according, जो neutron है, वो nucleus के अंदर होते हैं, along with the protons, protons के साथ-साथ, तो nucleus में क्या-क्या होता है? protons और क्या होता है? neutrons होते हैं, ठीक है? Thus most of the mass of an atom is concentrated inside nucleus, इसी लिए आमने पिछली वोक्षिन में देखा था, कि मैंने बोला था, आपको जो ज़्यादा तर mass होता है, भार होता है, जो पूरे atom का, वो nucleus के अंदर होता है, वो इसी कारण होता है, क्योंकि उसमें proton और neutron दोरो nucleus के अंदर होते हैं, तो mostly weight है, mostly mass है, वो सारा nucleus के अंदर होता है, because electrons mass is negligible, क्योंकि जो electron है, उनका structure of sodium atom, यह अभी मैंने आपको बताया था, two, eight, one, तो पहले में, दो है, ठीक है, ध्यान से देखो कि, दो आपके circles मिलेंगे, बाहर आपके eight circles है, और उससे बाहर आपके एक है, outermost shell में, ठीक है, hydrogen atom बनाएंगे, तो यह proton है, आपका एक ही electron होता है, hydrogen atom का, of Neil Bohar's model of an atom, जो Neil Bohar's of model atom है, उसके दो postulates आपको बताने हैं, तो लिखोगे, two main Bohar's postulates are, जो दो उसके main postulates असने दिये थे, वो है, first, inside atom, atom के अंदर, the electrons revolve around the nucleus, जो electrons है, वो घूमते हैं, किसके around nucleus के चारों तरफ, ठीक है, only in certain special orbits, उन special orbits होते हैं, सब electrons के, अपने अपने उनी के अंदर घूमते हैं, जिन orbits को हम बोलते हैं, discrete orbits, या फिर shells, as they have special orbits को क्या बोलते हैं, discrete orbits या फिर shells, क्योंकि उनका क्या होता है, अलग-अलग different energy level होता है, तो उसके guarding वो अपने अपने orbits ने होते हैं, दूसरा point है, an electron does not radiate energy, जो electron है, वो energy radiate नहीं करता, energy release नहीं करता, during revolution in these discrete orbits, जब वो in discrete orbits में घूमता है, और घूमने के दोरान, वो कोई energy release नहीं करता, जो energy shells है around nucleus, nucleus के around, तो it can only jump from one orbit to another, ये एक orbit से दूसरी orbit में jump कर सकता है, by losing or gaining only a fixed amount of energy, सिर्फ जो energy है, fixed amount of energy होता है, जो वो gain कर सकता है, या lose कर सकता है, ठीक है, यह हो गया आपका, this is your question number one, अब आते हैं हमारे question number two पे, तो question number two क्या है, how did Bohar's model of an atom overcome the drawback in the Rutherford model of an atom, जो Bohar का model है, उसने कैसे जो Rutherford की कमिया थी, जो उसके drawbacks थे, उनको overcome किया, ठीक है, तो देखो, जो Bohar's model of an atom है, उसने overcome किया drawback in the Rutherford model of an atom by explaining the stability of atom, उसने क्या explain कर दिया, जो atom में वो कैसे stable है, इस तरीके से उसने overcome किया, Bohar ने explain किया, explained the revolution of the electron in circular orbit by proposing that, उसने जो revolution जो electrons घूम रहे हैं circular orbit में, उसको explain किया by proposing, ये मानकर कि जो electrons है, वो fixed size है, और fixed उनका energy moving orbits of fixed size and energy the energy of an electron depends on the size of the orbit and is lower for smaller orbits, जो छोटे orbits होते हैं, उनके लिए कम होता है, radiation can occur only when the electron jump from one orbit to other, तो जो radiation है, वो सरफ तभी होगी, जब एक orbit से दूसरे orbit में जाएगा, तब energy लगेगी, वो भी fixed energy लगेगी, ठीक है, otherwise उसको घूमने में कोई energy नहीं लगती, ठीक है, तो ये हो गया question number two, now next question is question number three है हमारा, this is question two, question three है, draw a diagram bohars model of an atom showing four energy shells, आपको diagram बनाना है, energy shells दिखाने है, bohars के, तो ये diagram आपको बनाना है, ठीक है, ये diagram आपको बनाना है, अपने answer number three में, ये हो गया आपका nucleus, ये हो गया आपका k shell, l, m, n shell हो गई, कितने है number इनका, ये first shell है, ये second, यह पे n के जिखे three लिखाओ बेटा, इसको two कर लेना, ठीक है, first shell, second shell, third shell और fourth shell, ये चार shells आपके होंगे, ठीक है, तो ये हो गया, bohars model of an atom का, जिसमें energy, जो levels है, वो शो कियो होंगे, ठीक है, तो this is your question number third, question number fourth is, what are neutrons, where are they located, जो neutrons है, वो क्या होते हैं, और ये कहां पर होते हैं, तो लिखोगी, a neutron is a subatomic particle, जो neutron है, वो एक subatomic particle होता है, which has no charge, जिसका कोई charge नहीं होता, and its mass is nearly same as that of proton, और जो mass है, इसका, वो proton जितना ही होता है, ठीक है, neutron है, उसको answer ही present करते हैं, कहां होते हैं, neutrons are present in nucleus along with protons, ये protons के साथ nucleus के अंदर ही होते हैं, this is your question number four, now last question, question number five, what is valence orbit or shell and valence electrons, क्या होते है valence orbit, shell or valence electrons, जो outermost orbit है, एक atom में, वो होता है, valence orbit, और electrons जो होते है, इसके अंदर वो होते है, valence electron, ठीक है, तो this is your question number five, तो ये five questions आज आज आपकी work sheet में given ते, I hope, अच्छे से आपको पाचो questions समझ में आ गए, कोई भी doubt है पूरी work sheet में, तो comment section में आप मुझे बता सकते हैं, और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे, तो हमारे चैनल को subscribe भी कर सकते हैं, thank you and have a great day